लास्ट वीडियो में मैंने इसके फ़ायदे बताए थे, बट कुछ कंडीशंस ऐसी भी हैं जब ये पीना आपके लिए अच्छा नहीं है, या आप बोल सकते हैं बीड़ी छोड़ बीड़ी। वाग्भट जी या ayurveda की एक खासियत ये है कि वो कोई भी चीज़ के फ़ायदे बताते हुए उसे कब नहीं करना चाहिए ये भी बताते हैं। तो सबसे पहला फ़ायदा, धूमपान के बहुत सारे फ़ायदे कफ पित्त की कंडीशन में, पर वो बोलते हैं कि पंचकर्म में अगर किसी ने विरेचन किया है, विरेचन मतलब चार पाँच दिन घी पी के दो दिन मालिश करके फिर लूज मोशन कराते हैं। आज ही जैसे गुजरात से एक पेशेंट आए हैं, उनका विरेचन चालू है। तो ऐसी कंडीशंस में धूमपान करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। जिन लोगों ने बस्ती ली है, बस्ती मतलब जो जहाँ से आपका पेट साफ होता है वहाँ से कोई भी तेल या काढ़ा लिया है, वैसी कंडीशन पे भी धूमपान अच्छा नहीं है। जिनको कभी भी सिर में चोट लगी है, किसी भी कारण से गिर गए थे, कुछ एक्सीडेंट हुआ था, हेड इंजरी हुई है, सिर में आपको चोट लगी थी, ऐसे पे भी धूमपान आप करोगे आपको नुकसान करेगा। फिर कुछ चीज़ों की वो लिस्ट देते हैं कि अगर आपने ये ये चीज़ें खाई है तब आपके लिए धूमपान बिल्कुल भी अच्छा है नहीं। चलिए देख लेते हैं वो चीज़ें कौन सी हैं। वो कहते हैं कि मधु, दही, दूध, मद्य। मधु मतलब आपका शहद अगर आपने लिया है, दूध लिया है, दही लिया है, ठीक है, या अल्कोहल ड्रिंक लिया है, या कोई भी चिकना आइटम अगर आपकी डाइट में सपोज आपने दो चम्मच घी या तीस साठ एम एल घी लिया है, ऐसी सारी कंडीशंस में धूमपान करना आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं रहेगा। खिचड़ी जैसे आइटम लिए हैं, या किसी ने कभी जहर कुछ टॉक्सिन्स पिया हुआ था, उन सारी कंडीशंस में जिनको चक्कर वक्कर आता है ऐसी कंडीशन में, प्रमेह जिनको बहुत ज़्यादा यूरिन होता है, डायबिटिक जैसी कंडीशन है, या पांडु जिनको शरीर में खून की कमी है, उन लोगों के लिए भी धूमपान करना ayurveda में मना है। और, और कुछ कंडीशंस बोलते हैं जिनको पेट में बहुत ज़्यादा गैसेस होती है। एक आपने कॉमन आदत देखी होगी कि पेट में गैस हो रहा है, चलो बीड़ी फूंक लेते पेट साफ हो जाएगा, बट ayurveda में वो मना है। डिप्थीरिया जैसी बीमारी, या फिर उनका एक टोटल भाग ये कहना है कि आपके खून के अगर थोड़ी भी गर्मी है, रक्त पित्त के पेशेंट है, हीट से बहुत तकलीफ होती है, हाथ पैर में जलन होती है, नाक से कहीं भी खून ऊन निकलने की तकलीफ है, पीरियड्स में बहुत ज़्यादा ब्लड जाता है, यूरिन लैट्रिन में से खून निकलता है, कान से सूद खून निकलता है, या खून पतला करने की कोई दवाइयाँ चालू है, कोई भी इंटरनल कभी ब्लीडिंग हुई है, ऐसे सारी कंडीशंस में धूमपान करना ayurveda में मना है। फिर भी कोई बोलता है कि नहीं हम तो करेंगे, माय लाइफ माय रूल, तो क्या-क्या तकलीफें हो सकती है। या गर्मी के मौसम में अगर आप गर्म जगह पे हो, हीट से रिलेटेड बहुत ज़्यादा धूप वूप है, ऐसे टाइम पे अगर आप धूमपान करते हो तो उसके क्या-क्या नुकसान होंगे, उसकी भी लिस्ट वाग्भट जी ने दी है, चलिए देखते हैं। वो कहते हैं भ्रम, ज्वर, संताप, इंद्रिय नाश। भ्रम मतलब चक्कर आने लग जाना, ठीक है, अ, सिर ऐसे घूमने उमने लगेगा, बुखार आने जैसे लग जाना। कहते हैं कि इंद्रियां आपकी सूखने लग जाएगी, मुंह सूखने लग जाएगा, आपका जो तालू होता है वो सारी की सारी चीज़ें आपकी सूखने लग जाएगी। तो ऑलरेडी हीट रिलेटेड तकलीफ है, उसमें अगर आप ऐसे कोई भी गर्म चीज़ अगर आप यूज़ करोगे तो आपकी और जो तकलीफ़ है वो और बढ़ जाएगी, क्योंकि ayurveda का ट्रीटमेंट क्यों करते हैं हम, वात पित्त कफ को बैलेंस करने के लिए। ऑलरेडी अगर आपके शरीर में हीट बढ़ी है, उष्णता बढ़ी है और उसमें आप इस तरह का या कोई भी टाइप की औषधि हीट के माध्यम से, हम जब ये धूमपान करते हैं तो करते क्या है, ये औषधियाँ हैं इसमें, उसको हम अग्नि और वायु के द्वारा शरीर में ले रहे हैं। तो जब ऑलरेडी हीट अगर बढ़ी हुई है, कोई भी कारण से जलन हो रही है, मुंह में छाले आए हुए हैं, आंखों में कान में ये सब में जलन होता है, खून निकलता है, या गर्मी के कारण बाल बाल झड़ रहे हैं, और ऐसा व्यक्ति अगर धूमपान चालू कर देगा तो उसकी और तकलीफें बढ़ भी जाएंगी। यहाँ तक कि वाग्भट जी वार्निंग देते हुए बोलते हैं मृत्यु वा, ऐसे शब्द कहे हैं कि मृत्यु तक हो सकती है, इंटरनल ब्लीडिंग होके, ब्रेन का हेमरेज होके वो व्यक्ति ख़त्म तक हो सकता है। तो धूमपान अगर गर्मी रिलेटेड, हीट रिलेटेड कोई भी तकलीफ़ है तब आपके लिए अच्छा नहीं है। केवल और केवल ये वात कफ की कंडीशन में, वो भी वो बीमारी ठीक होने तक के लिए ही लेने के लिए बोला है। वो भी आयुर्वेदिक की ये जो स्टिक है वो आपको कोई भी आयुर्वेदिक शॉप या आयुर्वेदिक जो डॉक्टर्स हैं वहाँ पे मिल जाएगी। उस तरीके का आप ये धूमपान कर सकते हैं, ना कि बीड़ी तंबाकू सिगरेट वाला। ठीक, तो उम्मीद है कि जिन लोगों को ऐसे था कि नहीं धूमपान तो करना चाहिए, बहुत फ़ायदेमंद है, पेट साफ नहीं हो रहा है तो थोड़ा मार लिया पेट साफ हो गया, ऐसी कंडीशंस में ये आपको फ़ायदे से ज़्यादा बीमार और बहुत ज़्यादा बीमार कर सकता है। और ऐसे कौन से टॉपिक पर आप वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।